एक लड़कों की अपेक्शाकृत लड़कियां ज्यादा भावुक होती है और बात-बात पर उनकी भावनाएं उमड आती है। दो लड़कियां आसानी से कोई फैसला नहीं लेती लेकिन जब आखिरकार वहाँ अपना फैसला चुण लेती है तो उस पर टिके रहने का प्रयास करती है। चार लड़कियां लड़कों के मुकाबले ज्यादा धहर्यवान होती है। पहर परिस्थिती में अपने धर्य को कायम रखना चाती है और इसके लिए सतर प्रयास भी करती है। जबकि इसके विपरीत लड़के उतावले होते हैं। पांच लड़कियां लड़कों के मुकाबले ज्यादा बाते करना पसंद करती हैं। लेकिन केवल उनी लड़कों के साथ जिनके साथ वह सुरक्षित और बहतर महसूस करती हैं। नए और अनजान लोगों के साथ लड़कियां ज्यादा तर चुपचाप रहती हैं। 6. लड़कियां परिस्थिती के साथ बदलने पर ज्यादा विश्वास रखती हैं। जबकि द्रड निश्ची लड़के परिस्थिती के साथ नहीं बदलना चाते। 7. लड़कियां अपने प्रेमी की बात को तभी तक गंभीरता से लेती हैं। जब तक वहाँ उनके बेहत करीब अथवा संपर्क में होती है लेकिन उनसे दूर जाते ही लड़कियों के गंभीर विचार बदल जाते हैं हालांकि यह बात हर लड़की के विशय में लागू नहीं हो सकती कुछ लड़कियां सामान्य लड़कियों से विपरीत व्यवहार भी करती है आठ लड़कियां जजबाती लड़कों के साथ रिष्टा बनाने में कम विश्वास करती हैं जबकि उन्हें रिलेशन्शिप को सामान्य रूप से लेने वाले लड़के ज्यादा पसंद होते हैं। नौप्रेम संबंध में आने के बाद लड़कियां अपने गंभीर पार्टनर को सामान्य बनाने की कोशिश करती हैं क्योंकि उन्हें रिष्टे में ज्यादा गंभीरता नहीं पसंद। दस लड़कियों को बाते करना ज्यादा पसंद होता है। वह दूसरे मनोरंजक संसादनों का सहारा लेने की बजाए धेर सारी बाते करना ज्यादा पसंद करती है। जारा पुरुषों की अपेक्शाकरित लड़कियों को आकरशक भेंट यानी की सर्प्राइस गिफ्ट ज्यादा पसंद होता है। बारा लड़कियां अपने पार्टनर का हाथ पकड़ कर उन्हें महसूस करना ज्यादा पसंद करती है। चौदा लड़कियां उन लड़कों या उन लोगों को पसंद नहीं करती जो उन पर विश्वास नहीं करते खास कर तब जब वह अपना रिष्टा इमानदारी से निभा रही हो। 15. लड़कियां ज्यादा बोलने वाले लड़कों को पसंद नहीं करती क्योंकि वह खुद ज्यादा बोलना पसंद करती हैं. वह चाहते हैं कि उन्हें शांत पार्टनर मिले जो उनकी ज्यादा बाते सुनें. पुरुशों के मुकाबले लड़कियों को इंतजार करना पसंद होता लड़कियां किसी चीज का इंतजार करने की बजाए उसे दूसरे से रिप्लेस करने में ज्यादा विश्वास रखती है 17 लड़कियों को यहाँ बात बहुत पसंद आती है जब कोई लड़का उनसे किसी बात पर सलाह लेता है 18 महिलाएं पुरुषों से ज्यादा फुर्तिली होती है वह अपना काम बेहत तेजी से खत्म करती है 19 लड़कियों की प्रकृती निशेद होती है वह ज्यादातर पर चीजों के लिए मना ही करती है भले मन ही मन वह उसे चाहती क्यों न हो प्रेम संबंध में भी कुछ ऐसा ही होता है 20 मनोवैज्ञानिक रूप से लड़कियां शारिरिक संबंध बनाने के लिए ज्यादा उत्सुक होती है जबकि इसके विपरीच शारिरिक संबंध बनाने को लेकर बाहर से उनकी निशेधात्मक प्रवृत्ती होती है 21 महिलाएं खुद से जुड़ी ज्यादा तर बातों को सारवज ने करना पसंद नहीं करती बल्कि उन्हें छिपा कर रखने पर ज्यादा विश्वास करती है लेकिन जब बात किसी दूसरे से जुड़ी हुई हो तो उनका व्यवहार इसके विपरीथ होता है 22 पुरुषों की तुल्ला में महिलाएं गंभीर परिस्थितियों से ज्यादा भैभीत हो जाती है 23 महिलाओं के मानसिक विचार पुरुषों की तुल्ला में ज्यादा बदलते हैं 24 महिलाएं खुद को सही साबित करने के लिए पुरुषों से ज्यादा बहाने ढूनती रहती है पुरुषों की मुकाबले ज्यादा तर्वा प्रत्यक परिस्थिती में खुद को सही साबित करना चाहती है 25 महिलाए पुरुषों की अपेकशाकरित ज्यादा मल्ती टास्किंग होती है 30 महिलाए तनाव को संभालने में बेहद निपुर होती है जबकि पुरुष खुद को तनाव में संभालने के लिए कमजोर होते है 33 महिलाएं बात-बात पर शक करती है जबकि अगर कोई पुरुषों का विश्वास जीत ले तो वहां उन पर शक करना छोड़ देते है 34 लड़कियां मौका देखते ही अपने फैसले बदल देती है 35 पुरुषों की अपेक्शाकृत महिलाएं अच्छा खाने और अच्छा पहनने की शौकीन होती है 36 मनोविज्ञान के मुताबिक महिलाएं जिस पुरुष के साथ प्रेम करती है उससे ज्यादा नजरे नहीं मिला पाती ऐसी महिलाएं उस पुरुष के आगे शर्मीली प्रवृत्ती रखती है 37 पुरुषों की तुल्ना में महिलाओं का इम्यून सिस्टम अर्थात रोगों से लड़ने की क्षमता ज्यादा होती है 38 महिलाएं पुरुषों की तुल्ना में सामने वाले का चहरा पढ़ने में माहिर होते हैं इसलिए वा आसानी से सामने वाले के मन की बात भाम लेते हैं 49 एक दावे के मुताबिक महिलाएं दिन भर में तकरीबन 20,000 शब्द बोल सकते हैं 40 महिलाओं में पुरुषों की तुल्ना में कुछ सुंगने की क्षमता ज्यादा बहतर होती है इसलिए वा गंद को बहतर तरीके से समझ सकती है 41 एक दावे के मुताबिक महिलाएं अपने जीवन का तकरीबन एक वर्षी यह सोचने में बिता देती हैं कि वा क्या पहने 42 महिलाओं पुरुषों की तुल्ना में बहुत जल्दी करो देती है एक दावे के मुताबिक महिलाओं साल भर में औस्तन 30 से लेकर 64 बार रोती है जबकि पुरुष केवल 10 से लेकर 17 बार तक की रोता है यह कम ज्यादा भी हो सकता है लड़किया जब बात बात पर रो देती है तो समझो की वो लड़की दिल से बहुत सिंसिटिव और अच्छी है वो किसी को तकलीफ नहीं पहुचा सकती है लड़की जब आपने आत्म सम्मान की बाते करने लगे तो समझ जाए की अब वो किसी से नहीं दबेगी और नहीं अपने आपको हट करेंगी किसी और के लिए लड़कियों को पोजेसिव लड़के पसंद होते है वो चाहती है कि जिस लड़के के साथ वो रिलेशन में है वो उनके लिए पोजेसिव हो लड़कियों को ये बात बिलकुल अच्छी नहीं लगती कि उनका boyfriend या पती उसके अलावा किसी लड़की की तारीफ करे या उनकी बाते करे लड़किया multitasking, multitasking होती है, पुरुशों के मुकाबले ये तो सभी को पता है और ये बात बिल्कुल सच है लड़कियों लड़कों से ज्यादा जल्दी घबरा जाती है और डर जाती है लड़कियों रिष्टे में जगडे को मिटाने में लिए सोरी पहले बोल देती है क्योंकि उन्हें लगता है कि सारी गलती उनहीं की थी पर ऐसा बिल्कुल नहीं होता लड़कियों को शुरू से ऐसा सिखाया गया है इसलिए वो ऐसा करती है लड़कियों के पास एक से ज्यादा पेन रिसेप्टर्स होते हैं पुरुषों के मुकाबले लेकिन दर्च सहने की छमता औरतों में पुरुषों के मुकाबले ज्यादा होती है